Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। तो कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए हम लोग अपना स्टार्ट करते हैं next lecture, lecture number third, chapter number third. क्या पढ़ रहे थे हम लोग? inorganic pharmaceuticals, यानी कि हमारे pharmaceuticals में, मेडिसिन में ऐसी कौन सी दवाइयां हैं जो कि इनऑर्गेनिक है, यानी कि जिनके अंदर कार्बन नहीं होता है और वो एज ए मेडिसिन की तरह काम करती हैं। तो दो लेक्चर हम लोग इसमें कर चुके हैं, जिसमें हम लोगों ने हीमेटिनिक्स और एंटासिड पढ़ा था। आज लेक्चर नंबर थर्ड है, किसके बारे में? antimicrobials. क्या होते हैं antimicrobials? ऑब्वियसली बात है, एंटी मतलब विरोध करने वाले, किसका? माइक्रोब्स का। माइक्रोब्स, बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, कुछ भी हो सकता है जिससे कि हमको बीमारियां होती हैं, उनको मारने वालों को हम लोग क्या कहेंगे? antimicrobials. क्लियर है? चलो स्टार्ट करते हैं। टोटल सात केमिकल्स हैं जो हमारे कोर्स में है। केमिकल्स बहुत सारे होते हैं एंटीमाइक्रोबियल, बट ये सात केवल हमारे कोर्स में है। तो आज हम एक ही लेक्चर में इसको पूरा फिनिश करेंगे। Let's start antimicrobials agents, है ना। क्या होते हैं ये? केमिकल्स विच किल्स, क्या बोल रहा है? केमिकल जो किल कर दे या इनहिबिट। इनहिबिट का मतलब होता है बच्चों स्टॉप, रोक देना, स्टॉप या रोक देना। The growth of micro organism, micro organism की जो बढ़वार है, उनकी जो ग्रोथ हो रही है, जो फल फूल रहे हैं, उनको वो रोक देगा। माइक्रो ऑर्गेनिज्म में हम लोग किस किस को काउंट करने वाले हैं? बैक्टीरिया, फंजाई और प्रोटोजोन्स को। ये वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिनसे कि हम लोगों को क्या हो सकती है, बीमारी वगैरह हो सकती है। आर कॉल्ड antimicrobials. तो सिंपल सी कहानी थी, क्या होते हैं antimicrobials? जो क्या करते हैं, किल कर दें, मार डालें या रोक दें ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को, ठीक है। अगर टाइप की बात करें तो माइक्रो एंटी माइक्रोबियल दो टाइप के होते हैं। देखो यहां पे लिखा हुआ किल और रोकना। जो मार देते हैं, जो किल कर देंगे, उनको हम कहते हैं साइडल। जो साइडल वर्ड है, ठीक है ना, जो साइडल वर्ड है, साइडल का मतलब होता है किल कर देना। तो माइक्रोबाइसाइडल यानी कि माइक्रोब्स को किल करने वाले, मारने वाले। दूसरा है माइक्रोबायोस्टैटिक। स्टैटिक मतलब रुका हुआ, स्टैटिक मतलब रुका हुआ, यानी कि ऐसे केमिकल्स जो उसकी ग्रोथ को रोक देंगे। तो दो तरीके से ये काम करते हैं, या तो माइक्रोब्स की ग्रोथ को रोक देंगे या उसको किल कर देंगे, बिल्कुल ही जान से मार देंगे, ठीक है ना। तो माइक्रोबायोस्टैटिक और माइक्रोबाइसाइडल, इस तरीके से हम दो कैटेगरी में इनको समझ सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, Classification of antimicrobial agent, <clears throat> ठीक है, ये हमारा क्लासिफिकेशन सिंपल था, किसके आधार पे था कि कौन मार रहा है और कौन ग्रोथ को रोक रहा है। क्लियर है। अब हम लोग देख रहे हैं कि अलग-अलग टाइप से हम लोग क्लासिफाई करेंगे, यानी कि हम लोग कुछ ड्रग्स को देखेंगे उनके मैकेनिज्म के आधार पर क्लासिफाई कर देते हैं, किसी को उनका थेराप्यूटिक यूज, ठीक है ना, कौन सा ऑर्गेनिज्म अफेक्टेड हो रहा है, बैक्टीरिया या वायरस, उसके आधार पे भी हम लोग इन ड्रग्स को क्लासिफाई कर सकते हैं। बेस्ड ऑन स्पेक्ट्रम, स्पेक्ट्रम मतलब है कितनी रेंज, ऐसी भी दवाइयां होती हैं जो एक ही मेडिसिन कई सारी माइक्रोब्स को मार सकता है, और कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं जो केवल एक ही टाइप के ऑर्गेनिज्म को मारेगी, बाकियों को नहीं मारेगी। तो जो बड़ी रेंज कई सारों को मार सकती है उसका स्पेक्ट्रम बड़ा हो जाएगा, स्पेक्ट्रम है ना, देखेंगे अभी। Based on type of action, उसका एक्शन का टाइप कैसा है, क्या वो सेल वॉल को तोड़ता है, क्या वो मेम्ब्रेन को खराब करता है, किस टाइप से एक्शन कर रहा है, उसके एक्शन के टाइप की बात करेंगे। एंटी माइकोबैक्टीरियल, एक हमारे पास बैक्टीरिया अगर जानते होंगे तो बैक्टीरिया दो तीन, तीन टाइप के होते हैं, आर्की बैक्टीरिया, ट्रू बैक्टीरिया और माइकोबैक्टीरियम, है ना। तो जो माइकोबैक्टीरिया, इन, इन बैक्टीरिया को जो किल करेंगे, मारेंगे, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, एंटी माइक्रोबैक्टीरियल एजेंट बोलते हैं। बेस्ड ऑन सोर्स, कहां से मिलते हैं हमें ये, ठीक है ना, बेस्ड ऑन सोर्स कि इनका मिलने का सोर्स कहां है, कहां से ये लोग मिलते हैं हमें chemical. Based on chemical structure, कि इनके केमिकल स्ट्रक्चर में क्या चीज पाई जाती है। तो हम लोग सात तरीके से इनको क्या कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। एक चीज बता दूं, सात तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, तो जरूरी नहीं है कि हमको सारा को सारा याद करें, कोई एक या दो टाइप के हम लोग क्या करेंगे डिटेल में याद कर लेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, समझ सारे लेते हैं, ठीक है। तो पहला हम लोग देख लेते हैं, पहला क्या बोल रहा है, on the basis of mechanism of action. Mechanism of action के आधार पर अगर हम बात करें तो देखो क्या बोल रहा है, जनरली क्या बोल रहा है, जनरली these agents damages, क्या करते हैं ये, डैमेज कर देते हैं, खराब कर देंगे, damage the active functional group. देखो हमारी बॉडी में क्या है, केमिकल्स ही हैं सारे, और फंक्शनल ग्रुप तुमने पढ़े होंगे क्लास ट्वेल्थ में, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड है, अल्कोहल है, ठीक है ना, ये फंक्शनल ग्रुप होते हैं। प्रोटीन्स जो होते हैं, हमारी बॉडी में हर चीज क्या है, प्रोटीन की बनी हुई है। हमारे हेयर, हमारी स्किन, हमारे मसल्स, एंटीबॉडीज, हार्मोन्स, ठीक है, हर चीज किसकी बनी हुई है, एंजाइम्स। सबसे ज्यादा काम कौन करता है हमारी बॉडी में, एंजाइम्स करते हैं, क्योंकि एंजाइम्स क्या करते हैं, सारे के सारे केमिकल रिएक्शन को एसेलरेट करवा रही है, मतलब उनको फास्ट करवाती है। अगर एंजाइम्स नहीं होंगे तो हमारी बॉडी की सारी केमिकल रिएक्शंस क्या हो जाएंगी, ठप पड़ जाती हैं। और हमारी नहीं, कोई भी लिविंग सेल है अगर, उसके अंदर के सारे के सारे केमिकल रिएक्शंस क्या हो जाएंगे, ठप पड़ जाएंगे अगर एंजाइम्स बेकार हो गए तो, ठीक है ना।
तो देखो यहाँ पे इसीलिए खास तरीके से क्या बोल रहा है कि ये डैमेज कर देते हैं active functional group present in the protein और enzymes. Actually all enzymes are protein, कुछ एक्सेप्शन की बात नहीं कर रहा मैं यहाँ पर, ठीक है। जो हमारी बॉडी में रिएक्शन करवा रही हैं वो सबके सब क्या है, जो सारी एंजाइम्स क्या होती हैं, प्रोटीन की ही बनी हुई होती हैं। तो ये जो है antimicrobials, वो सीधा कहाँ अटैक करते हैं, प्रोटीन पर अटैक करेंगे। प्रोटीन के पास दो फंक्शनल ग्रुप होते हैं, एक कार्बोक्सिलिक एसिड और एक अमीन ग्रुप। प्रोटीन के पास दो फंक्शनल ग्रुप होते हैं, सी ओ ओ एच और दूसरा क्या है, एन एच टू, है ना, अमीनो एसिड से बने होते हैं ये। तो जैसे ही ये प्रोटीन डैमेज हो जाएगी, एंजाइम डैमेज हो जाएगा, एंजाइम डैमेज हो जाएगा तो एंजाइम जो केमिकल रिएक्शन करवा रहा था वो केमिकल रिएक्शन होना बंद हो जाएगा। केमिकल रिएक्शन होना बंद हो जाएगा तो प्रोसेस बंद हो जाएगी और हम लोग, अ, जो सेल है वो ठप पड़ जाएगा, डेथ हो जाएगी उसकी। तो क्या कह रहा है, enzymes which are essential for growth, ऐसे एंजाइम्स जो ग्रोथ के लिए एसेंशियल हैं, जरूरी हैं, and survival of the microbes, वो एंजाइम्स जो उसकी ग्रोथ के लिए जरूरी हैं, उसके जिंदा रहने के लिए जरूरी हैं, वो एंजाइम्स या उनके अंदर के जो प्रोटीन है वो डैमेज कर दिए जाते हैं, ठीक है। Different protein do different work, अलग-अलग प्रोटीन अलग-अलग काम करते हैं, therefore different parts are affected. तो डिपेंड करेगा कि कौन सी मेडिसिन किस प्रोटीन को अफेक्ट कर रही है, तो जो प्रोटीन अफेक्ट हो रही होगी सेल का वो वाला पार्ट काम करना बंद कर देगा। कोई भी एक पार्ट काम करना बंद करेगा, जैसे कि हमारी बॉडी है, हमारी बॉडी में कोई भी एक पार्ट काम करना बंद कर दे, लीवर है ना, पैंक्रियास, तो क्या होगा, डेथ होने की संभावना बढ़ जाएगी हमारी। कुछ तो पार्ट ऐसे हैं, हार्ट काम करना बंद किया तो डैमेज, पूरी बॉडी डेथ हो जाएगी। तो कौन सा पार्ट, कौन सी प्रोटीन अफेक्ट हो रही है, उसके हिसाब से अलग-अलग पार्ट, सेल्स के अलग-अलग पार्ट अफेक्टेड होते हैं। कैसे? जैसे कुछ खास प्रोटीन है जो सेल वॉल की फॉर्मेशन में हेल्प करती हैं। सेल वॉल, बैक्टीरिया की सेल वॉल डैमेज हो गई तो बैक्टीरिया की डेथ हो जाएगी। सेल मेम्ब्रेन, कुछ प्रोटीन सेल मेम्ब्रेन के सिंथेसिस में हेल्प करती हैं, तो सेल मेम्ब्रेन अगर वाली प्रोटीन डैमेज हो गई तो सेल मेम्ब्रेन बनना बंद हो जाएगी, नई सेल मेम्ब्रेन बनेगी नहीं, अब पुरानी सेल मेम्ब्रेन कब तक टिकेगी और वो सेल मेम्ब्रेन डैमेज हो जाएगी, बैक्टीरिया की ग्रोथ रुक जाएगी या मर जाएगा। प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिटर, उसके अंदर जो प्रोटीन, जो प्रोटीन जैसे कि, अ, उसकी ग्रोथ के लिए जो प्रोटीन जरूरी है, उसके शरीर के लिए जो प्रोटीन जरूरी है, शरीर अंदर इन द सेंस वो खुद ही एक सेल है, वो प्रोटीन रुक जाएगा बनना। न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लिक एसिड में कौन-कौन आता है, डीएनए एंड आरएनए, तो जानते होगे, ठीक है, ये बनना बंद हो जाएंगे। इंटरफेयर, इंटरफेयर मतलब होता है दखल अंदाजी देता है विद इंटरमीडियरी मेटाबॉलिज्म, जो रिएक्शन हो रही है बॉडी के अंदर। सपोज एक रिएक्शन हो रही है, ए से बी बन रहा है, बी से सी बन रहा है और सी से डी बन रहा है। ये केमिकल रिएक्शन मेरी बॉडी के अंदर हो रही है, इससे मेरे को एनर्जी मिल रही है। तो इंटरमीडिएरी ये जो एंटीमाइक्रोबियल होंगे वो क्या करेंगे, बीच के किसी केमिकल्स को क्या करेंगे, बीच में किसी केमिकल को आके डैमेज कर देंगे, तो आगे की प्रोसेस होएगी नहीं और इस तरीके से उस बैक्टीरिया की, वायरस की या प्रोटोजोआ की डेथ हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो मैकेनिज्म ये कुछ इस तरह से रहते हैं, किसी भी पार्ट को, हर चीज में कहीं ना कहीं प्रोटीन का ही रोल है, तो प्रोटीन, कौन सी प्रोटीन अफेक्ट हो रही है उसी हिसाब से वो वाला पार्ट क्या हो जाएगा, अफेक्ट कर जाएगा। क्लियर होगी बातें? आगे आते हैं। On the basis of therapeutic use, मैंने बताया था कि किस ऑर्गेनिज्म के ऊपर ये काम कर रहा है। एंटीबैक्टीरियल अगर बैक्टीरिया को मार रहा है, एंटी फंगल अगर फंगस को मार रहा है, एंटीवायरल अगर वायरस को मार रहा है, एंटी प्रोटोजोअल अगर प्रोटोजोआ को मार रहा है, एंटी हेलमिंथिक, हेलमिंथिक्स क्या होते हैं, कीड़े, जैसे कि पेट के कीड़े वगैरह हैं, ठीक है। हेलमिंथिक्स क्या होते हैं, वॉर्म होते हैं, कीड़े होते हैं, जो पेट के कीड़े वगैरह हैं, अगर उनको किल कर रहा है तो हम लोग बोलते हैं एंटी हेलमिंथिक। एक्टोपैरासाइट, जुएं वगैरह, लीक, लीक बालों में होती है, जुएं होते हैं। एक्टो, एक्टो मतलब बाहरी, एक्टो मतलब बाहरी, ऐसे पैरासाइट्स जो बॉडी के ऊपर हैं, बॉडी के बाहर हैं। क्लियर है? चलें आगे। ओके, बेस्ड ऑन स्पेक्ट्रम, देखो स्पेक्ट्रम की बात कर रहा था मैं, ब्रॉड स्पेक्ट्रम। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब क्या है, तुम लोग यहां से समझ सकते हो। कभी किसी डॉक्टर के पास जाओगे तो नोटिस करना, खांसी वाला पेशेंट आया उसको ही वही दवाई, बुखार वाला पेशेंट आया उसको ही वही दवाई, किसी को फोड़ा फुंसी हो गया है उसको ही वही दवाई, एक ही मेडिसिन कई लोगों को दी जा रही है। यानी कि जो वो मेडिसिन है वो ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने में वो काम आती है। तो ऐसी मेडिसिन जो बहुत सारे, आ, किल और इनहिबिट, किल मैनी ऑर्गेनिजम्स, ठीक है ना, तो ऐसों को हम लोग कहते हैं ब्रॉड स्पेक्ट्रम। चौड़ा, ब्रॉड मतलब चौड़ा स्पेक्ट्रम, एक रेंज हो गई। नैरो स्पेक्ट्रम, जब कोई पर्टिकुलर मेडिसिन किसी खास पर्टिकुलर बीमारी के लिए ही है और वो किसी और बीमारी में काम नहीं करेगी, यानी कि एक मेडिसिन या एक या दो कोई किल करेगा, उससे ज्यादा वो किल नहीं करेगा। तो नैरो, नैरो मतलब होता है पतला, ब्रॉड मतलब होता है चौड़ा, ठीक है ना। तो इसी से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि ये antimicrobials किस तरह से नाम के हिसाब से हम लोग दिमाग में सेट कर सकते हैं। चले आगे। Okay, based on type of action, action जैसे पहले बता चुका हूं मैं, स्टैटिक क्या वो ग्रोथ को रोक रहा है, साइडल या वो उसको किल कर रहा है, है ना। स्टैटिक रोक देगा और साइडल क्या कर देगा, किल कर देगा, ये स्टॉप रोक देगा। एंटी माइकोबैक्टीरियल, मैंने बताया था माइकोबैक्टीरिया जो होते हैं उनको जो किल करते हैं या मारते हैं उनको हम एंटी माइकोबैक्टीरियल कहते हैं। बेस्ड ऑन सोर्स, मिल कहां से रहा है, जैसे फंगस से एक मिलता है, जैसे हम पेंसिलिन, पेंसिलिन को I think सब जानते होंगे, कहां से मिलता है, फंगस से।
एक्टिनोमाइसिटीज, ये एरिथ्रोमाइसिन, ठीक है ना, एक्टिनोमाइसिटीज से क्या मिल रहा है, एरिथ्रोमाइसिन मिलता है। बैक्टीरिया से क्या मिलता है, ये बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया लिखा हुआ है। पॉलीमिक्सिन बी मिलती है। सिंथेटिक कुछ हम लोग खुद आर्टिफिशियल बना लेते हैं, that is sulphonamides. बात समझ में आ रही है? तो कौन सा केमिकल हमको कहां से मिल रहा है, फंगस से, एक्टिनोमाइसिटीज से, बैक्टीरिया से, या हम लोग आर्टिफिशियली उसे बना रहे हैं, उसके आधार पे भी हम लोग इसको क्या कर सकते हैं, क्लासिफाई कर सकते हैं। तो क्लासिफाई करने के बहुत सारे तरीके हैं। बेस्ड ऑन केमिकल स्ट्रक्चर, ठीक है, बेस्ड ऑन केमिकल स्ट्रक्चर की बात करें अगर हम लोग, तो सल्फोनामाइड्स जिनके अंदर सल्फोनामाइड्स और सल्फा ग्रुप मौजूद होंगे, क्विनोलोन्स, टेट्रासाइक्लिन, ठीक है ना, जिनके अंदर ये स्ट्रक्चर मौजूद होंगे। अब इसके स्ट्रक्चर को हमको बहुत ज्यादा डीप में डिटेल में नहीं जाना है, चाहो तो इसको जाकर के एक बार चेक कर सकते हो इनका स्ट्रक्चर। सल्फोनामाइड का बेसिक स्ट्रक्चर कैसा होता है, क्विनोलोन का बेसिक स्ट्रक्चर कैसा होता है, टेट्रासाइक्लिन कैसा होता है, ठीक है, नेट पे मिल जाएगा। अदरवाइज वो इतना डिटेल में जाने की हमको जरूरत नहीं है, मैंने यहाँ पे इसलिए जानबूझ के नहीं दिया, वरना उसको भी तुम लोग पढ़ के कहीं परेशान ना होने लगो। एग्जाम्पल्स, कौन से एग्जाम्पल हमारे कोर्स में है? Silver nitrate, ionic silver, chlorhexidine gluconate, hydrogen peroxide, इसको सब जानते ही हो, H two O two hydrogen peroxide है ना, boric acid H three B O three, bleaching powder, इसको भी सब जानते हो, bleaching powder घर में इस्तेमाल होता है, potassium permanganate, ठीक है। आओ देखते हैं इनको बारी बारी से हम लोग कि इनका क्या और कैसे रोल प्ले करते हैं और कैसे वही छह सात चीजें कैसे प्रिपेयर किए जाएंगे, क्या यूज है वगैरह वगैरह वगैरह। आगे आते हैं। शुरुआत होती है silver nitrate से। तो क्या है silver nitrate, थोड़ा सा समझते हैं। The main advantage of the use of silver nitrate and silver compound in general for antibacterial infection is the fact that Ag plus is relatively non toxic to human. सबसे ठीक है, जैसे इतनी बड़ी लाइन लिख दी मैंने यहाँ पर, तो तुम यहाँ पर सिंपल सी एक बात लिख सकते हो कि we use silver nitrate as it is non toxic to human. लिख लो इसको, क्या लिखोगे, we use, uh, silver nitrate as, इसके अंदर silver nitrate से क्या निकलेगा, जो silver nitrate है A G N O three, जब ये ब्रेक होगा तो यहां से क्या निकलेगा, A G plus plus N O three minus. तो ए जी प्लस जो जाकर के एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी दिखाएगा जाकर के, वो अच्छा है क्योंकि वो हमारे लिए नॉन टॉक्सिक है, ठीक है ना। And animal cells and in addition is very effective against fungus and virus. ये ए जी प्लस काफी इफेक्टिव है, फंगस और वायरस को किल करने में काफी ज्यादा क्या है, ये इफेक्टिव है। क्या कह रहा है, silver nitrate imparts different function on bacteria depending upon its concentration. हम लोग silver nitrate का क्या कंसंट्रेशन ले रहे हैं उसके हिसाब से बैक्टीरिया को अलग-अलग तरीके से अफेक्ट करेगा, मारेगा, ठीक है।
क्या कह रहा है, एट लो कंसंट्रेशन, अगर हमारे पास Ag plus का कंसंट्रेशन कम है, ठीक है, it induce synthesis of nano particles. अगर इसका कंसंट्रेशन कम होता है तो जो silver nitrate है ये क्या बनाता है जाकर के, नैनो पार्टिकल्स। नैनो पार्टिकल्स क्या काम करते हैं, इसके जो नैनो पार्टिकल बनेंगे उनकी एक खास, अ, क्षमता है, दे पेनिट्रेट, पेनिट्रेट मतलब छेद कर देना, घुस जाना, bacterial cell wall. Bacterial cell wall में जाके घुस जाते हैं। अब बैक्टीरिया की सेल वॉल में अगर छेद हो गया, खुद सोचो एक सेल है उसमें अगर छेद कर दिए, अंदर का प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म वो सारा कहाँ आ जाएगा, बाहर आ जाएगा और उसकी डेथ हो जाएगी। और क्या कर रहा है, changing the structure of cell, ठीक है ना, साथ साथ में क्या कर रहा है, changing the structure of cell membrane, cell membrane के स्ट्रक्चर को भी चेंज कर दे रहा है, even resulting in cell death, यहां तक कि वो सेल की डेथ भी कर सकता है। किसके सेल की, बैक्टीरिया के सेल की। तो कम कंसंट्रेशन में ये नैनो पार्टिकल निकाल करके नैनो पार्टिकल के रूप में काम करता है। हायर कंसंट्रेशन में डायरेक्टली मार देगा, कुछ नहीं करना उसे, सीधा जाके किल कर देता है उसे, खत्म हो जाएगी कहानी। क्लियर है? तो हम यहाँ पे थोड़ा सा इसको यहाँ पर एक हेडिंग लगा सकते हैं, mode of action, mode of action, या इसको हम कह सकते हैं मैकेनिज्म ऑफ एक्शन। क्लियर है? ओके, नेक्स्ट देखते हैं मोड ऑफ एक्शन में क्या है। आ, अच्छा ठीक है, वो उस पार्ट को भी यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं। Silver ion perform their deadly work, खतरनाक वर्क, ठीक है, silver ion perform their deadly work, खतरनाक वर्क बाय, देखो उसी चीज को थोड़ा सा इस तरह लिख दिया मैंने, पंचिंग होल्स, जैसे पंचिंग मशीन होती है पंच करती है, ठीक है, बैक्टीरिया की जो मेम्ब्रेन है उसमें पंच होल बना देती है बहुत सारे। They bind to the essential cell component like DNA, ये जो इसेंशियल सेल कंपोनेंट है डीएनए उससे जाके चिपक जाएंगे, preventing bacteria from performing even their most basic function. अगर डीएनए पे जाके चिपक गए और डीएनए को काम करने नहीं देंगे तो अपना बहुत बेसिक से फंक्शन है जो उसकी, अ, बॉडी सेल की जो रिक्वायरमेंट है, जो डीएनए बन-, अ, ऑर्डर देता है कि ये बनाओ वो बनाओ, वो काम भी होने बंद हो जाएंगे। क्लियर है? प्रिपरेशन की बात करें, क्या आ गया हमारे पास अब प्रिपरेशन, तो सिंपल है, ठीक है, क्या होगा, it is prepared by dissolving metallic silver. ये मेरे पास क्या मौजूद है, मेटेलिक सिल्वर मौजूद है, इसको मैं नाइट्रिक एसिड, ये क्या है, नाइट्रिक एसिड में डिसॉल्व कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा मेरे को, silver nitrate, NO2 और H2O। तो मेन मेरे को क्या था, silver nitrate है, बाद में इसको मैं, आ, फिल्टर करके बाहर निकाल लूंगा। नेक्स्ट आता है फिजिकल प्रॉपर्टीज। क्या है फिजिकल प्रॉपर्टीज, कलरलेस है, व्हाइट क्रिस्टल्स होते हैं, ऑर्डरलेस है, बिटर इन टेस्ट, थोड़ा सा कड़वा होता है, freely soluble in boiling alcohol, alcohol को बॉईल कर रहे हैं तो उसके अंदर इजीली घुल जाएगा, और वाटर, बॉइलिंग अल्कोहल और वाटर में ये फ्रीली सॉल्युबल रहता है। क्लियर है? केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो 450 डिग्री पर ये डिकम्पोज हो जाता है, टूट जाता है, नाइट्रेट से नाइट्राइट बन गया।
क्या बन गया ये? नाइट्रेट था NO3, और क्या बन गया ये? नाइट्राइट बन गया, नाइट्राइट टाई ये, ठीक है। HCl के साथ मिला दें तो सिल्वर क्लोराइड, ये देख चुके हैं हम लोग, सिल्वर क्लोराइड के प्रेसिपिटेट बन जाते हैं। पोटेशियम क्रोमेट, अगर पोटेशियम क्रोमेट के साथ मिला दें तो क्या देगा ये? सिल्वर क्रोमेट दे देता है, जो कि रेडिश ब्राउन कलर के होते हैं। क्लियर है। Storage very simple, stored in amber colour, है ना, जो देखा ना जिसमें दवाइयों की बोतलें होती हैं जो ब्राउनिश कलर की होती हैं, amber colour bottle in cooled and dark place. कहाँ स्टोर करना है, सिंपल सी बात थी, हर किसी में लगभग सेम ही रहता है। यूज की बात करें तो देखो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, एंटी माइक्रोबियल। एंटी माइक्रोबियल में जनरल बातें याद कर लो, antiseptic, disinfectant, antibacterial, anti protozoal, ये जनरल बातें यूज में चाहो तो डाल सकते हो। देखते हैं क्या क्या है। डिसइंफेक्टेंट, अच्छा क्या तुम लोगों को पता है एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट में क्या अंतर है? देखो एंटीसेप्टिक जो होते हैं ये हम लोग इस्तेमाल करते हैं ह्यूमन सेल्स के ऊपर, यानी टिश्यूज, सेल्स एंड टिश्यूज के ऊपर, यानी कि जो चीजें जिंदा हैं उनके ऊपर जो दवाइयों को इस्तेमाल कर सकते हैं उनको बोलते हैं एंटीसेप्टिक। घर में तुम लोग देखते हो कि फिनाइल या लाइजोल वगैरह तुम्हारे घर में डाल के पोछा लगता है, तो वो कहलाता है डिसइंफेक्टेंट, यानी कि जो नॉन लिविंग सरफेस, क्या है ये, नॉन लिविंग सरफेस के ऊपर जो इस्तेमाल होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, डिसइंफेक्टेंट। क्लियर है, ठीक है। एस्ट्रिंजेंट, एस्ट्रिंजेंट क्या होते हैं? एस्ट्रिंजेंट्स में हेल्प क्लींस स्किन। स्किन है ना, कई बार तुम लोग देखा होगा, खासकर, अ, जो लड़कियां वगैरह रहती हैं, अ, एक केमिकल आता है, चेहरा वगैरह उससे साफ करती है ना, उससे स्किन जो होती है उसके पोर्स वगैरह अच्छे से साफ हो जाते हैं, खुल जाते हैं और स्किन अच्छे से साफ हो जाती है। क्लींस स्किन, टाइटन पोर, जो थोड़े से होल्स वगैरह होते हैं स्किन में वो हट जाते हैं, एंड ड्राई आउट ऑयल्स, जो ऑयल लगा होता है हमारी स्किन के अंदर पोर्स में फंसा रहता है उसको ये सुखा देता है। तो एस्ट्रिंजेंट का मतलब हो गया जो ये सारे काम करेगा हमारे स्किन के ऊपर, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, एस्ट्रिंजेंट बोलेंगे। Used on wound and ulcer, जो घाव होते हैं अल्सर होते हैं उनके ऊपर इस्तेमाल हो सकता है। Used as prophylaxis of ophthalmia, आंखों का जो ट्रीटमेंट वगैरह होता है उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। Its stick used as caustic to destroy warts and other skin growth. इसकी अगर स्टिक, स्टिक की बात करें तो इसकी देखो मार्केट में ना इस टाइप से स्टिक अवेलेबल आती है, ऐसी रहेगी और आगे ऐसा मोटा सा बना रहता है, ठीक है, तो ये स्टिक होती है। यहाँ पे जो आगे ये वाला हिस्सा है इसमें रहती है मेडिसिन, ठीक है, इसमें क्या रहेगा आगे silver nitrate लगा हुआ रहता है। नेट पे सर्च मारोगे silver nitrate स्टिक मिल जाएगा तुमको। इस स्टिक को लेकर के जहां पर ये वार्ट्स या कोई स्किन की ग्रोथ होती है ना, लगा करके रगड़ देते हैं, या कहीं पे बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही होती है, कट लगा होता है, वहां पे कर देते हैं, तो ये क्या करता है उसको रोकने में, ठीक करने में हेल्प करता है। क्लियर है? आगे आते हैं फॉर्मुलेशन। टॉपिकल, टॉपिकल मतलब ऊपरी, हम लोग इसको सिर्फ ऊपर लगा सकते हैं, खा नहीं सकते हैं। एप्लीकेटर स्टिक, स्टिक का ब-, बताया मैंने अभी, तो दो तरीके से इसको बनाया जाता है, ठीक है। ब्रांड की बात करें तो मार्केट में डायरेक्ट silver nitrate के नाम से भी आता है, एवोका फ्लेक्सिबल कॉस्टिक एप्लीकेटर के नाम से भी मार्केट में ये मौजूद है। क्लियर है बातें? ओके, अब आते हैं ionic silver. देखो silver nitrate मेरे पास कंपाउंड था, ionic silver यानी कि मेरे पास सिल्वर डायरेक्ट आयन की फॉर्म में है। डायरेक्ट किसकी फॉर्म में है? आयन की फॉर्म में है, ठीक है। तो ये इनका अंतर रहेगा। The antibacterial mode of action of silver ion is connected with, यानी कह रहा है कि ये एंटीबैक्टीरियल जो एक्टिविटी होती है ionic silver की, ठीक है, कैसे होती है, क्या कर रहा है देखते हैं। ionic silver इंटरेक्ट करता है with the bacterial cell envelope. Bacteria का स्ट्रक्चर अगर गौर से देखोगे तो उसके ऊपर जो एनवलप होता है, ठीक है, उससे जाकर के ये क्या करेगा, जुड़ेगा या उसके साथ जाकर के इंटरेक्ट करेगा, उसको डीस्टेबलाइज करेगा, ठीक है। तो यहां पर बात कर रहा है वो अब एनवलप में उसको ले लिया उसने मेम्ब्रेन को, कि मेम्ब्रेन को क्या कर देगा, डीस्टेबलाइज। यानी कि मान लो जैसे कि मैं छोटी सी बात बोलूं कि ये कमरा है, ठीक है, कमरे की क्या है, चारों तरफ दीवारें हैं। अब कोई आए बड़ा सा हथौड़ा लेके और बीच बीच में मार मार के छेद कर दे, तो कमरे की दीवारें क्या हो जाएंगी, डीस्टेबलाइज। किसी भी समय अब ये कमरा फिर गिर सकता है ना। डीस्टेबलाइज करने का मतलब है कि उसको कमजोर कर देगा। Loss of K plus ion and decrease of ATP level, ठीक है, क्या क्या होगा, के प्लस आयन का लॉस होगा, एटीपी एनर्जी गिरना स्टार्ट हो जाएगी और बॉन्डेड विद फॉस्फोलिपिड्स। जो सेल मेम्ब्रेन होती है, किसी भी सेल की सेल मेम्ब्रेन किसकी बनी होती है, फॉस्फोलिपिड की बनी हुई होती है। उस फॉस्फोलिपिड से जाकर के ये ionic silver जुड़ जाता है और फिर धीरे धीरे सेल मेम्ब्रेन को डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट करता है। क्लियर है? और अगला देखते हैं, interaction with molecule inside the cell. Even ये सेल के अंदर कुछ मॉलिक्यूल है उनके साथ भी इंटरेक्ट करता है, यानी कि जुड़ेगा जाकर के, और जुड़ने के बाद तो जाहिर सी बात है दुश्मन है ये, तो उनको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर देगा। कौन कौन है, न्यूक्लिक एसिड, आरएनए, डीएनए और कुछ एंजाइम्स हैं जिनको ये नुकसान पहुंचाता है।
तीसरा, the interaction of silver ion with bacterial inner membrane. ठीक है, मेम्ब्रेन बैक्टीरिया के पता ना, देखा तो तीन कोटिंग होती है, सबसे ऊपर कैप्सूल, फिर सेल वॉल और फिर सेल मेम्ब्रेन। तो कह रहा है bacterial inner membrane is one of the most important mechanism of Ag plus toxicity. यानी कि बैक्टीरिया की जो इनर मेम्ब्रेन होती है उसके ऊपर ये सबसे ज्यादा खतरनाक तरीके से असर करता है, सबसे ज्यादा टॉक्सिक है उसके लिए। प्रिपरेशन की बात करें तो इसमें कुछ नहीं है। Silver ion is obtained by removing one electron from the silver atom. Ionic silver is not similar as metallic silver. फिर बता दे रहा हूं मैं, ionic silver is not similar as metallic silver. जो मेटेलिक सिल्वर हम पीछे देख रहे थे उससे थोड़ा सा क्या है, अलग रहता है। तो सिंपल तरीका क्या होता है, तरीके होते हैं लैब में बनाते हैं हम लोग, हीट वगैरह दे करके उसको आयंस के फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं और फिर उसका हम लोग सॉल्यूशन वगैरह प्रिपेयर करते हैं। क्लियर है? Properties, ionic silver solution appear as amber और डार्क एम्बर। कैसा दिखाई पड़ता है ये, एम्बर कलर का या डार्क एम्बर कलर का। इनसॉल्युबल है पानी के अंदर। स्टोरेज की बात करें, it should be stored in glass, क्योंकि बाकी किसी कंटेनर में करेंगे प्लास्टिक वगैरह, वहां पे क्या कर सकता है ये रिएक्ट कर सकता है, इसीलिए इसको हम लोग किसमें स्टोर करते हैं, ग्लास में। Use antibiotic, antifungal, antiviral, तीनों ही है ये। सॉल्यूशन की बात करें, सॉरी फॉर्मुलेशन की बात करें तो सॉल्यूशन के रूप में है मार्केट में, पाउडर के रूप में मिल जाएगा और जेल के रूप में मिल जाएगा ये। तो मार्केट में किस किस रूप में बनाया जाता है इसको, सॉल्यूशन के तरह बनाया जाता है, पाउडर और जेल। क्लियर है? ब्रांड्स की बात करें तो एंटीबैक्टीरियल हैंड वॉश के नाम से भी आता है और एव सिल्वर जेन के नाम से भी मार्केट में सिल्वर आयन मौजूद है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? चलें आगे। ओके, थर्ड है हमारे पास chlorhexidine gluconate. Chlorhexidine gluconate, ठीक है। तो क्या है, chlorhexidine gluconate is broad spectrum biocide, ठीक है ना। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब बता चुका हूं। बायो, बायो का मतलब क्या होता है, लिविंग, और साइड मतलब जो किल कर दे, लिविंग थिंग्स को किल करने वाले ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। इफेक्टिव है against gram positive and gram negative bacteria and fungi. अब क्या होता है ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, ठीक है, वहां डिटेल में नहीं जाएंगे, फिलहाल सिर्फ इतना समझ लो, जो बैक्टीरिया है उनको दो कैटेगरी में तोड़ा गया है। एक बैक्टीरिया होते हैं ग्राम पॉजिटिव और एक होते हैं ग्राम नेगेटिव, ठीक है ना। बैक्टीरिया की दो वैरायटी होती है। तो ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों पर असर करता है, साथ साथ में फंगस पे भी असर करता है। Chlorhexidine inactivate micro organism with a broader spectrum than other antimicro, antimicrobial, ठीक है। वो कह रहा है ब्रॉडर वे में क्या करता है ये, उनको इनएक्टिवेट कर देता है।
एग्जाम्पल दे रहा है एंटीबायोटिक्स का। And has a quicker kill rate, बहुत जल्दी मारता है ये, देन अदर एंटी माइक्रोबियल, जैसे कि पोविडीन आयोडीन। देखा है वो चोट लग जाती है तो ब्राउन कलर का लगाया जाता है, उसको बोलते हैं पोविडोन आयोडीन, ठीक है ना। तो ये क्या है, दूसरे एंटीबायोटिक और पोविडीन आयोडीन से मच बेटर है as a anti microbial. Mode of action की बात करें तो क्लोरहेक्सिडिन खुद कैसा है, पॉजिटिवली चार्ज होता है। ये क्या करेगा, अपने आप को बांध लेता है जाकर के negatively charge site on the cell wall. Cell wall में जहां पर नेगेटिव चार्जेस मौजूद हैं, ये खुद जाकर वहां पर चिपक जाएगा, प्लस माइनस में अट्रैक्शन होता है। फिर डी डीस्टेबलाइज, अब समझ में आ गया डीस्टेबलाइज क्या होता है। डीस्टेबलाइज मतलब उसको कमजोर कर देगा सेल वॉल को, एंड इंटरफेयर दखल अंदाजी देगा विद ऑस्मोसिस, है ना, सॉल्वेंट का जो अंदर आना होता है सेल के अंदर, उसके साथ दखल अंदाजी देना शुरू कर देगा, या तो ज्यादा बुला लेगा अंदर। अगर सेल के अंदर पानी ज्यादा आ जाएगा तो फट जाएगा वो, है ना। The bacterial uptake of chlorhexidine is very rapid. अच्छा, बैक्टीरिया तो सेल है, खैर उससे क्या बताओ, दिमाग तो है नहीं उसके पास, उसके आसपास क्या डाल दो, क्लोरहेक्सिडिन डाल दो, तो बैक्टीरिया बहुत जल्दी उसको अपने अंदर ले लेता है। Typically working within 20 second, यानी कि 20 सेकंड के अंदर ही वो काम करना शुरू कर देता है। कौन, क्लोरहेक्सिडिन ऑन बैक्टीरिया, ठीक है। बात करें इसके प्रिपरेशन की, it can be prepared from one six hex hexamethyl bis dicyandiamide, ठीक है, dicyan diamide and four chloro aniline hydrochloride, इन दोनों को मिला करके क्या बनाते हैं हम लोग, क्लोरहेक्सिडिन ग्लूकोनोट, ग्लूकोनेट को बनाते हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलते हैं आगे। प्रॉपर्टीज, सॉलिड होता है, सॉल्युबल इन वाटर है, it is stable under moisture and sunlight. Moisture और सनलाइट इसका कुछ नहीं बिगाड़ती। स्टोरेज की बात करें, should be store in 19 degree से 32 degree centigrade. Adequate ventilation should be provided. जहां पे इसको स्टोर करेंगे वहां वेंटिलेशन होना चाहिए, वेंटिलेशन नहीं होगा तो खराब होने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। यूज की बात करें तो टू ट्रीट जिंजिवाइटिस, है ना, मुंह के अंदर जो बदबू वगैरह से आती है उसको हम जिंजिवाइटिस बोलते हैं। It help to reduce the inflammation, जो रेडनेस वगैरह हो जाती है उसको रिड्यूस इन्फ्लामेशन, पता है ना, लिखा हुआ रेडनेस है, चोट लग जाए, कोई चीज लग जाए और लालपन सा पड़ जाता है तो उसको इन्फ्लामेशन कहते हैं। ऐसी हमारी बॉडी में भी जब इन्फेक्शन हो जाता है तो हमारी बॉडी के ऑर्गन्स भी क्या होते हैं, वो तो खैर अंदर देखो तो लाल है, लेकिन है ना, देखा ना आ, फ्लैश मीट का टुकड़ा देखा, मीट या चिकन का टुकड़ा वो लाल नहीं होता है ना, तो हमारा मांस भी अंदर से लाल नहीं है, लेकिन जैसे कि कभी गाल देखोगे अंदर से लाल नहीं है, लेकिन अगर इन्फेक्शन हो जाए तो वो लाल हो जाता है ना, छाले वाले पड़ जाते हैं, तो वो जो रेडनेस आता है, लालपन पड़ जाता है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्फ्लामेशन बोलते हैं। And swelling of gums, gums मतलब मसूड़े, गम्स मतलब मसूड़े। And to reduce gum bleeding, जो गम्स में मसूड़ों से खून आता है उसको भी रोकता है। Gingivitis is caused by the bacteria. Gingivitis कौन क्रिएट करता है? बैक्टीरिया क्रिएट करता है, तो उसी को ये किल करेगा। फॉर्मुलेशन की बात करें तो म्यूकस इंसर्ट्स के नाम से आता है, म्यूकस मेम्ब्रेन लिक्विड के नाम से आता है, आता नहीं सॉरी बनता है, ठीक है। फॉर्मुलेशन कैसे बनेगा? एक लिक्विड के रूप में बनेगा, एक म्यूकस के फॉर्म में बढ़ता है, गाढ़ा गाढ़ा सा रहेगा। ब्रांड नेम की बात करें तो पेरियोगार्ड, पेरिडेक्स और पेरो एक्स, ठीक है, इस नाम से ब्रांड नेम जो है मार्केट में ये अवेलेबल है। बातें समझ में आ रही हैं? थोड़ा सा देखो लर्निंग तो है, चीज़ें थोड़ी याद करनी पड़ेंगी इसमें, चैप्टर pharmaceutical chemistry, इसीलिए बच्चों को थोड़ा टफ भी लगता है। तो देखो इसमें लर्न तो करना पड़ेगा ही। मैं तुम लोगों को बता दूं, अभी करीब मान के चलो तीन से चार महीने हैं हमारे पास, लगभग अगर चार महीने मान लें तो लगभग कितना है, एक सौ बीस दिन है हमारे पास। कितने हैं? एक सौ बीस दिन। और मोटा मोटा अगर ले लें हम लोग तो लगभग दो सौ क्या है हमारे पास टोटल ड्रग्स, जितनी ड्रग्स हैं मिला लोगे पूरा आखिरी तक, टोटल थर्टीन चैप्टर है, ठीक है। मैं कोशिश करके इसको जैन एंड तक खत्म करने की कोशिश करूंगा हर हालत में, ठीक है ना। अभी थोड़ा सा बीच बीच में कई बार लेट हो जाता है, कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, पर्सनल प्रॉब्लम रहती हैं, तो नहीं बना पाता हूँ वीडियो में, ठीक है। तो इसको एक ऑन एन एवरेज रेशियो ले लो तो वन पॉइंट थ्री, यानी कि अगर तुम लोग रोज दो भी प्रिपेयर करोगे तो भी तुम्हारे क्या है बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे, लेकिन रोज पढ़ना है, ठीक है, और रिवाइज करना है। ये इस तरीके से याद नहीं होंगे, बहुत दिक्कत देता है, क्योंकि इसमें लर्निंग बहुत है, रटने वाला पार्ट बहुत ज़्यादा है, ठीक है। चलें आगे। Then hydrogen peroxide, इससे तुम लोग बहुत अच्छे से वाकिफ हो, एच टू ओ टू। क्या बोल रहा है? Hydrogen peroxide is a widely used antimicrobial chemical, ठीक है। It is used in both liquid and gas form, ये लिक्विड और गैस फॉर्म में दोनों में यूज होता है for preservative, disinfection and sterilization application. Preserve करने के लिए, डिसइंफेक्ट करने के लिए और स्टेरिलाइज। स्टेरिलाइज का मतलब यही होता है, किसी चीज को स्टेरिलाइज करने का मतलब है उसके अंदर से सारे कीटाणु खत्म कर रहे हो, बैक्टीरिया, वायरस, हर चीज, ठीक है। वो टर्म स्टेरिलाइजेशन अपने आप में इस तरीके से यूज होता है। इट्स एडवांटेज इंक्लूड्स, इसका एडवांटेज क्या है? पोटेंट, बहुत ही ताकतवर है, एंड ब्रॉड स्पेक्ट्रम, ठीक है ना, ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीमाइक्रोबियल एक्टिविटी है, काफी ताकतवर और ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीमाइक्रोबियल एक्टिविटी है इसकी, इसीलिए काफी बेटर है ये। Flexibility in use and safety profile in comparison to other microbiocide, इसको हम कई तरीके, फ्लेक्सिबिलिटी कई तरीके से यूज कर सकते हैं। इसका हम कुल्ला भी करते हैं, दांतों में जब जख्म हो जाता है कान में भी डालते हैं कुछ लोग इसको, वैसे गलत होता है वो, ठीक है, जख्म पे भी इस्तेमाल कर लेते हैं। तो फ्लेक्सिबिलिटी कई तरीके से इस्तेमाल हो जाता है। और सेफ्टी प्रोफाइल की बात करें तो बहुत ज्यादा सेफ है, जल्दी नुकसान नहीं पहुंचाता है, कंपेयर करें अगर दूसरे माइक्रो माइक्रोबायोसाइड से, जो दूसरे antimicrobials हैं अगर उनसे कंपेयर करें तो काफी ज्यादा सेफ है ये। मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो कैसे काम करता है, ये प्रोड्यूस करता है डिस्ट्रक्टिव हाइड्रोक्सिल फ्री रेडिकल, है ना, एच टू ओ टू। कैसा होता है इसका स्ट्रक्चर पता है ना, इस तरीके से, तो ब्रेक हो जाता है यहां से और क्या बनाता है, ओ एच माइनस आयन, जो कि इतना ज्यादा डिस्ट्रक्टिव है, ठीक है ना, तुरंत जाकर के क्या करेगा, अटैक कर देता है मेम्ब्रेन के लिपिड्स पे, डीएनए पे and other essential cell component of bacteria, और उनको क्या कर देगा, ये किल करता है फिर ये, ठीक है। बात समझ में आ रही है। प्रिपरेशन की बात करें तो कैसे प्रिपेयर होता है, ये दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो hydrogen peroxide is prepared by following three method. <coughs> अच्छा, तीसरा मेथड नहीं है इसमें, तो यहां पे हम लोग कर लेते हैं टू मेथड्स, ठीक है, ऐसा कर लेते हैं बाय फॉलोइंग, अब बेटर है, बाय फॉलोइंग मेथड्स, ठीक है। By the action of sulphuric acid, हम लोग क्या कर रहे हैं, सल्फ्यूरिक एसिड को हाइड्रेटेड बेरियम परऑक्साइड, ठीक है, this is H two S O four sulphuric acid और बेरियम परऑक्साइड, उसके उससे हम लोग उसको क्या करा रहे हैं, ट्रीट करा रहे हैं, और हमको क्या मिल जाता है, hydrogen peroxide मिल जा रहा है। क्लियर है, ठीक है। The excess water is removed by operation under reduced pressure, जो एक्स्ट्रा वाटर होता है उसको हम लोग निकाल देते हैं। अगला क्या तरीका है, during the electrolytic oxidation of acidified sulphate, जो मेरे पास सल्फेट है, ठीक है, उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, at high current density gives peroxodisulphate, ठीक है, ये क्या मिल गया मेरे को, पर ऑक्सो डाइसल्फेट मिल गया। देखो ये डबलिंग हो गई यहाँ पे, ठीक है ना, पर ऑक्सो डाइसल्फेट, और इसको हम फर्दर हाइड्रोलिसिस करा देते हैं तो मेरे को क्या मिल जाएगा, एच टू ओ टू। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पर हमारे पास दो मेथड है जो हमने देखे यहाँ पर कि हम लोग इसको किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं। ऑब्वियसली बात है, लर्न करना पड़ेगा, लिखकर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। फिर बता रहा हूँ, एक बार को अगर केमिकल रिएक्शन की इक्वेशन याद नहीं होती है तो ये पक्का याद कर लेना कि by action of sulphuric acid on barium peroxide, इस तरीके से याद पक्का कर लेना ताकि लिख सको। इक्वेशन एक बार को याद नहीं हो रही है तो कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है।
आगे आते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज, कलरलेस है, ऑर्डरलेस है, एसिडिक टेस्ट होता है, इनसॉल्युबल इन वाटर है, सॉल्युबल इन ईथर है, है ना, वही सारी बातें बार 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 बार। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें, मैंने फिर कहा अगर केमिकल इक्वेशन याद नहीं होती है तो इतना याद जरूर रखना, it decompose on heating and give water, it oxidise ferrous, ferrous two plus two ferric in the presence of sulphuric acid, यानी कि तुम लिख सकते हो ये फेरस आयन को फेरिक आयन में कन्वर्ट कर देता है in presence of sulphuric acid. Sulphuric acid का जो एसिड निकल के आएगा एच प्लस आयन, उसको यहां दिखा रखा है, ठीक है। It react with lead sulphide, जो ब्लैक कलर का लीड सल्फाइड है उससे ये क्या करता है, रिएक्ट करता है, ठीक है, okay. To give white colour lead sulphate, black lead sulphide से रिएक्ट कर जाता है, व्हाइट कलर का लीड सल्फेट दे देता है। इक्वेशन याद ना हो कोई बात नहीं है, ये पक्का याद रखो ऊपर वाला। इट रिड्यूसेस सिल्वर ऑक्साइड, जो सिल्वर ऑक्साइड है उसको रिड्यूस कर देता है। देखो ऑक्सीजन गायब हो गया तो ये रिड्यूस हो गया और सॉलिड सिल्वर यानी कि सिल्वर हमको एज इट इज मिल जाता है। स्टोरेज वही सारी कहानी, it should be stored in light resistant container in cool and dark place. Clear है, चलें आगे आ जाओ। यूजेस, फिर कहानी वही है, यूज क्या होगा, disinfectant, anti infected and deodorant, है ना, डिओड्रेंट में भी इस्तेमाल हो जाता है, एंटीसेप्टिक है। Effervescent action of H two O, होता क्या है, एच टू ओ को जब तुम लोग डालोगे पानी यानी कभी डालना है, कुल्ला करना, तो बुलबुले छूटते हैं, ठीक है ना, तो जो बुलबुले छूटते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं, एफरवेसेंट। तो कई बार क्या होता है, कट लग गया है ना, नाखून नाखून के अंदर से जख्म है, वहां तक क्या है हाथ नहीं पहुंच पा रहा, बहुत पतला कट है, सुई या डॉक्टर की पहुंच नहीं है, तो हम लोग इस एच टू ओ टू को पानी सॉल्यूशन होता है डाल देते हैं और जो बुलबुले छूटते हैं उसके बुलबुले से वो पूरा जो जख्म है हमारा क्या होता है, साफ हो जाता है। तो लिखा हुआ है उसके अंदर ही सारी गंदगी, बैक्टीरिया, डेब्रिस, अगर कोई, अ, सड़े गले सेल है, ठीक है, वो from wound surface which are difficult to reach, ऐसे जख्म जहां पर हम इजीली पहुंच नहीं सकते हैं वहां पे इस एच टू ओ टू सोल्यूशन को डाल देंगे तो वो सारा क्या कर देता है, उसे एकदम क्लीन कर देता है। किस रूप में पाया जाता है, एक ही रूप है इसका सॉल्यूशन। मार्केट में जाओगे तो hydrogen peroxide का सॉल्यूशन के रूप में ही आता है। ब्रांड की बात करें तो पेरोक्साइल, एस्काटा, प्रो, प्रोक्सोकॉल के, प्रोक्साकॉल के नाम से भी मार्केट में ये अवेलेबल है। क्लियर है बातें, चले आगे। फिफ्थ, फिफ्थ क्या है हमारे पास, boric acid. boric acid तुम लोगों ने सुना होगा कभी, शायद काफी लोगों ने देखा होगा। हम लोग boric acid का जगह छाला जो पड़ जाता है ना, boric acid और ग्लिसरीन का एक सैंपल आता है छोटा सा, पांच रुपए का शीशी आती है जो छाले में लगाते हैं हम लोग, पता है, लगाया कभी किसी ने? boric acid अलग से ही मिल जाता है। अ, मैं बता दे रहा हूँ, boric acid और जो ग्लिसरीन है ना, कभी छाले पड़ जाए दोनों को मिला करके लगा लो छाले पे तो बहुत अच्छा उसका असर होता है। क्लियर है? तो आओ देखते हैं क्या है।
Boric acid was once one of the most important reagent applied to the treatment of <coughs> dermatological infectious disease. किसी टाइम पे एक काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक रिएजेंट था, केमिकल था, किसके लिए? डर्मा, स्किन के इन्फेक्शंस में इसको हम लोग बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते थे। Since the 19th century it was widely used and thought to be one of the most effective antibacterial reagent. 19th century से हमने इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है और उसके बाद से क्या होने लगा है, इसे काफ़ी इफेक्टिव एंटीबैक्टीरियल रिएजेंट के तौर पे ये निकल के बाहर आया, हम लोग इसकी समझ पाए। इसके एक्शन की बात करें, मोड ऑफ एक्शन की, ठीक है, मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो क्या कह रहा है, boric acid is weakly acidic, acidic hydrate of boric oxide. ये होता क्या है, acidic hydrate of boric oxide होता है विद माइल्ड, माइल्ड मतलब थोड़ा सा हल्का, उतना स्ट्रांग नहीं, antiseptic, antifungal and antiviral property. The exact mechanism of boric acid unknown, exactly तो पता नहीं है कि काम कैसे करता है, but generally cytotoxic to all cells, her type के सेल के लिए क्या है, साइटोटॉक्सिक है, जहरीला है, पॉइजनस है। It is used in treatment of yeast infection and cold sores, yeast infection and cold sores. Cold sores क्या होते हैं, अ, देखना तुम लोग देख सकते हो, फिर गूगल पर डालोगे तो यहाँ पे कई बार ना हल्के दाने आने से पड़ जाते हैं होंठ के ऊपर से, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोल्ड सोर बोलते हैं। प्रिपरेशन की बात करें बाय डिकम्पोजिशन ऑफ बोरेक्स, देखो ये रहा borax N A two B four O seven, इसको सल्फ्यूरिक एसिड के साथ ट्रीट कराते हैं और हमको क्या मिल गया, boric acid H three B O three from, uh, colemanite. ये रहा मेरे पास कोलमनाइट, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, सल्फर डाइऑक्साइड से ट्रीट करा रहे हैं और मेरे को क्या मिल गया, boric acid मिल गया। क्लियर है? अब ये तो याद करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा, कोई और दूसरा तरीका नहीं है। फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो कलरलेस पाउडर है, स्मेल नहीं आती, ऑर्डरलेस है, स्टेबल है एयर में, एयर का फर्क नहीं पड़ेगा। Soluble in water and alcohol, alcohol में और वाटर में क्या है, ये सॉल्युबल है। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो it weak acid होता है तो turn litmus paper slightly red, क्योंकि हल्का सा एसिडिक है तो लिटमस पेपर को हल्का सा रेड में बदल देता है। लिटमस पेपर पता है ना, पेपर आता है जिससे हम एसिड या बेस चेक करते हैं, ठीक है। टर्मरिक पेपर होता है एक, अच्छा मैं फिर बता दे रहा हूँ क्योंकि अगर मैं सारी चीजें बीच में दिखाने लगा तो आ, क्या कहते हैं, बहुत लेंदी हो जाएगा लेक्चर। तुम लोग कर सकते हो एक काम क्या, जैसे यहाँ पे पॉज करो, पेज खोलो दूसरा अपना, है ना, उसमें डालो लिटमस पेपर दिख जाएगा, उसमें डालो टर्मरिक पेपर, है ना, गूगल पे तुम्हें दिखता हुआ चलेगा। फिर इसको लेक्चर को आगे कंटिन्यू करते हुए चलो तो और ज़्यादा मजा आएगा।
टर्मरिक पेपर का कलर चेंज कर देता है to brown on treating with boric acid. Turmeric paper के ऊपर अगर boric acid डाल दो तो वो क्या उसको बदल देता है, ब्राउन कलर में बदल देता है। Ethyl alcohol and boric acid mixture burn with green flame. Ethyl alcohol और boric acid के मिक्सचर को जलाया जाए तो ग्रीन फ्लेम में जलता है ये। ऑन हीटिंग एट 100 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है, प्रोड्यूसेस मेटाबोरिक एसिड। ये मेरे पास क्या आ गया, मेटाबोरिक एसिड हो गया। क्लियर है। स्टोरेज की बात करें, it should be stored in well closed container. कहां स्टोर होना चाहिए इसे? वेल क्लोज्ड कंटेनर के अंदर। यूजेस एज आई वॉश, आंखें धुलने के लिए, माउथ वॉश, मुंह धुलने के लिए, एंटीसेप्टिक है, बताया था मैंने एंटीसेप्टिक और डिसइंफेक्टेंट में क्या अंतर होता है। For diaper rashes, diaper rashes क्या होते हैं? तुम सब लोगों के यहाँ कहीं ना कहीं छोटे छोटे बच्चे होंगे, चेक करना, डायपर पहनाते रहो 24 घंटे तो थाइस पे, बच्चे की थाइस पर रैशेस रेड कलर आ जाता है, बच्चे को दिक्कत होने लगती है, वहां पे उसको ठीक करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। As dusting powder, dusting powder समझते हो ना, फुट पाउडर, पैर में जब छाले वाले पड़ जाते हैं या फिर पसीने से जब जख्म पड़ते हैं या ज-, जो थाइस के बीच में पसीने से कट जाती है थाइस, तो हम लोग एक पाउडर डालते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डस्टिंग पाउडर। क्लियर है। आते हैं bleaching powder, घर घर में होता है bleaching powder, ब्लीच है ना, ब्लीच जो कपड़ों को सफेद करता है, उनके अंदर bleaching powder होता है। अब की बार देखना उनके अंदर ये मिलेगा। अच्छा, ये इसका जो bleaching powder का ना बेसिक फॉर्मूला दे रखा है, इसका जो ओरिजिनल फॉर्मूला देखोगे बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, उसको याद करना भी थोड़ा मुश्किल होता है। तो हम लोग इसको कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड सी ए ओ सी एल, फिर ब्रैकेट में सी एल और एच टू ओ, इस तरह से हम याद रखेंगे इसको। जैसे ये देखो ये लिखा हुआ है, तो क्या कह रहा है, bleach is a strong and effective disinfectant. जो ब्लीच है काफी स्ट्रॉन्ग एंड इफेक्टिव डिसइंफेक्टेंट है, ध्यान रखना एंटीसेप्टिक नहीं है, डिसइंफेक्टेंट है। Its active ingredient sodium hypochlorite. अच्छा, जो कैल्शियम है, ठीक है, यहाँ पे सोडियम की जगह कर दो कैल्शियम। हम्म, रुको मैं इसको प्रॉपर सही करता हूं, कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। यहाँ लिखो, ठीक है, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड, ठीक है, calcium hypochlorite is effective in killing bacteria, fungi, viruses including influenza virus, जो हमारे जुकाम उखाम जनरली करवाता है उसको कहते हैं influenza virus. But it is easily inactivated by organic material. जल्दी से अगर किसी रेट जो ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं कार्बन कंटेनिंग, उसके द्वारा जल्दी से इनएक्टिवेट भी हो जाता है। मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो देखो hypochlorous, calcium hypochlorite या हम बोलें एच ओ सी एल, जो इसके अंदर से क्या निकलेगा, एच ओ और सी एल जो निकलता है इसको हम कहते हैं हाइपोक्लोरस एसिड, ठीक है। The active ingredient in bleach, ये इसके अंदर एक्टिव पार्ट होता है जो मेन काम करके देगा हमें। Causes the unfolding of proteins. अब देखो क्या प्रोटीन का थ्री डी, टर्सरी स्ट्रक्चर पता है ना, प्रोटीन का स्ट्रक्चर इस टाइप से रहता है, फोल्डिंग वाला स्ट्रक्चर, क्या याद है? क्या प्रोटीन का स्ट्रक्चर याद है? प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी। ये स्ट्रक्चर जो टर्सरी स्ट्रक्चर होता है प्रोटीन का वो एक्टिव होता है। इसी स्ट्रक्चर में प्रोटीन क्या करते हैं, पार्ट करते हैं। अगर इस स्ट्रक्चर, इस स्ट्रक्चर को मैं खोल दूं तो प्रोटीन मेरा डीएक्टिवेट हो जाएगा। प्रोटीन क्या हो जाएगा, डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो कह रहा है अनफोल्डिंग ऑफ प्रोटीन, जो प्रोटीन होता है उसको खोल देता है ये, ठीक है, इन बैक्टीरिया। अब जब खुल जाता है तो उसको हम लोग जब अनफोल्ड हो गया तो ऐसे प्रोटीन को हम लोग कहते हैं डीनेचर्ड प्रोटीन। यहां कैसे समझेंगे डीनेचर्ड प्रोटीन को? एग होता है, एग को जब उबाल देते हो तो उसके अंदर की प्रोटीन भी क्या होती है, अनफोल्ड हो जाती है, डीनेचर्ड हो जाती है, खराब हो जाती है, प्रोटीन प्रोटीन नहीं रहती है, ठीक है, और सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है। अब ये मत सोचना कि एग की प्रोटीन अगर बेकार हो गई तो वो किस काम की है। प्रोटीन का स्ट्रक्चर टूटा है लेकिन उसके अंदर जो अमीनो एसिड्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारी बॉडी के लिए, वो अभी भी एज it is वैसे ही है, वो हमको फायदा पहुंचाते हैं, ठीक है। Those denatured protein then clump, clump मतलब इकट्ठे गुच्छा सा बना लेते हैं टुगेदर इरिवर्सिबली। अब वो वापस कभी ठीक नहीं होंगे, इरिवर्स वापस ऐसा नहीं कि हम लोगों ने आ, जैसे ऐसा होता है कि अंडे को बॉईल करो और फ्रिज में रख दो तो वापस से अंदर से अंडा क्या लिक्विड बन जाता है, नहीं ना, तो इरिवर्सिबल, वापस नहीं आएगा वो। Similar to what happen protein when you boil an egg, ये ठीक वैसा ही है जैसा कि तुम किसी बॉयल को क्या करो, उबाल दो तो उसके अंदर की प्रोटीन के साथ जैसा हो रहा है वैसे ही यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। तो वो एक तरह से अगर हम उस आ, जो एग होता होता तो सेल ही है ना, मुर्गे का सेल होता है ओवम, ठीक है ना, तो वो भी क्या हो गया एक तरह से बेकार हो गया, लेकिन हमारे लिए न्यूट्रिशियस होता है वो, ठीक है, एज अ सेल बेकार हो गया बट पोषक है हमारे लिए, ठीक है ना। प्रिपरेशन की बात करें तो ये है मेरे पास स्लैक्ड लाइम और ये है मेरे पास bleaching powder. स्लैक्ड लाइम को मैं क्लोरीन से ट्रीट करवाता हूं और मेरे को क्या मिल जाता है, bleaching powder मिल जाएगा। क्लियर है। फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो सबने देखा ही है, सफेद होता है, डिकम्पोज स्लोली इन एयर, हवा में धीरे धीरे क्या हो जाता है, डिकम्पोज कर जाएगा। It is partially soluble in both water and alcohol, पानी और अल्कोहल में क्या है ये पार्शियली सॉल्युबल है, थोड़ा थोड़ा। केमिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो bleaching powder सबसे ज्यादा क्या है भाई, ये क्या दिखाएगा, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी दिखाएगा ना, दूसरे को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। तो एक्चुअली ये यहाँ पर थोड़ा सा करना भूल गया मैं, सही कर देता हूँ यहाँ पर, ये, ये सी एल ओ माइनस, ये इसका एक्टिव पार्ट होता है, ठीक है। ये देखो, ये मैंने कहा था यहाँ पर एच ओ सी एल है, इस एच ओ सी एल में से एच हट जाता है और ओ सी एल माइनस, ये पार्ट इसका परक्लोरेट जो हो गया, ये इसका एक्टिव पार्ट हो जाता है। ये अमोनिया से रिएक्ट करेगा और यहाँ से एन टू गैस को बाहर निकाल देगा, इसको ऑक्सीडाइज कर दिया। एच टू ओ टू को भी क्या कर देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है ये। इसको मैं सही कर दूं, हाँ, इसको भी क्या कर देगा, इसके अंदर से हाइड्रोजन को बाहर निकाल दिया, इसको भी क्या ऑक्सीजन बाहर निकाल के इसको भी इसने ऑक्सीडाइज कर दिया है। स्टोरेज की बात करें, it should be stored in well closed container, it should be keep in cool and dry place away from moisture and heat. Moisture और हीट से इसको हमें दूर रखना है। बात समझ में आ रही है? यूज की बात करें तो एज ब्लीचिंग एजेंट पता ही है, डिसइंफेक्टेंट, एंटीसेप्टिक, तीनों तरीके से हम लोग इसका यूज कर सकते हैं। मार्केट में ये पाउडर और लिक्विड दोनों के फॉर्म में अवेलेबल है। ब्रांड नेम की बात करें तो विक्रम लायन, ये पुराने ब्रांड नेम है जो मार्केट में क्या है, अवेलेबल है, ठीक है। अब तो बहुत सारे ब्रांड आ गए हैं। जनरली हम लोग जो ब्रांड नेम की बात करते हैं, जो स्टार्टिंग में फॉर्मुलेशन हुए थे काफ़ी पॉपुलर हो गए थे वो, तो वही ब्रांड नेम हम लोग यहाँ लिख देते हैं। तुम लोग चाहो तो कुछ भी अपने मन से जो तुम्हें ईजी लगता है ढूंढ करके लिख सकते हो, अदरवाइज इनको याद कर लो। Then अगर हम बात करें किसकी, potassium permanganate, K M N O four, potassium permanganate. Potassium permanganate again ये भी क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यानी कि इसका और bleaching powder का एक तरह से हम कह सकते हैं मोड ऑफ एक्शन एक ही है, ऑक्सीडाइज करता है। ये क्या करता है, सामने वाले को ऑक्सीडाइज कर देगा। डेट आल्टर, आल्टर मतलब बदल देता है the cell wall of pathogenic, pathogenic मतलब जो डिजीज पैदा करते हैं, जो डिजीज कॉजिंग यानी कि डिजीज पैदा करते हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्या बोलते हैं, पैथोजेनिक बोलते हैं, ठीक है। ये उन ऑर्गेनिज्म की क्या करता है, बदल दे रहा है। ऑल्टर मतलब बदल देना, ऑल्टर मतलब बदल देता है द सेल वॉल, ठीक है। इंटरफेयर दखलंदाजी देता है उसके डीएनए के स्ट्रक्चर में, ठीक है। और एक्सर्टिंग पोटेंट एक्सर्ट मतलब दिखाएगा अपनी ताकत एज अ माइक्रोबाइसाइडल, मैं तुमको मारूंगा, ठीक है ना। कौन, potassium permanganate, ठीक है। किसके ऊपर, बैक्टीरिया, फंगस और वायरस और प्रोटोजोआ के ऊपर इस तरीके से तंग करता है उनको। देखो ऑक्सीडाइज करेगा, उनके डीएनए स्ट्रक्चर को बर्बाद करेगा, ठीक है ना, या किल कर देगा।
मोड ऑफ एक्शन की बात करें तो potassium permanganate क्या करता है, अपने अंदर से ऑक्सीजन निकालता है। ये ऑक्सीजन जाके क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा सामने वाले को, ठीक है। और कर क्या रहा है यहां पर ऑक्सीडाइज, उसका जो प्रोटोप्लाज्म है, जो सेल के अंदर प्रोटोप्लाज्म भरा हुआ है, उसको क्या कर दे रहा है, ये ऑक्सीडाइज कर दे रहा है, ठीक है। एंड जो बचा हुआ एमएनओ पार्ट, ठीक है, यहां से के पार्ट निकला, उसने उसको ऑक्सीडाइज, जो बचा हुआ एमएनओ पार्ट है which causes astringent and irritating effect उस सेल के ऊपर एज अ एस्ट्रिंजेंट, एस्ट्रिंजेंट हमने पढ़ा था, ठीक है ना, तो एस्ट्रिंजेंट और इरिटेटिंग इफेक्ट क्रिएट करते हैं ये। बात करें प्रिपरेशन की, तो होता क्या है, ये बनाते किससे, मैग्नीज डाइऑक्साइड और KOH को हम लोग ट्रीट करा रहे हैं इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, तो मेरे पास बन जाता है पोटेशियम, ठीक है ना, आ, क्या बन गया ये, potassium manganate, this is potassium manganate, ठीक है। इस पोटेशियम मैग्नेट को पानी से ट्रीट कराता हूं मैं, तो मेरे को मिल गया ये potassium permanganate, ठीक है, this is the potassium permanganate. Clear है। The potassium magnet, देखो क्या बोल रहा है, the potassium magnet जो यहां बन गया है ये is then be converted to permanganate by electrolytic oxidation in alkaline media. Clear है। तो ये इसकी प्रिपरेशन है, तुम लोगों को याद करनी है इसको। फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें तो it is bright purple और ब्रॉन्ज कलर केमिकल कंपाउंड होता है। Density 2.7 gram per ml and its molar mass इतना होता है, ठीक है। कंपाउंड ऑर्डरलेस है, कोई स्मेल नहीं है, टेस्ट इसका स्वीट होता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट 2400 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक है। तो फिजिकल प्रॉपर्टी आ गई इसकी। केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करें तो हीट करने पर चेंज हो जाता है potassium permanganate, this is sorry ये, अ, potassium permanganate है और ये पोटेशियम मैग्नेट है। Okay, chlorine gas is produced by adding HCl। जैसे ही हम इसमें HCl डालेंगे ये अपने अंदर से क्या निकालता है, क्लोरीन गैस को बाहर निकालेगा। क्लियर है, क्या निकालेगा, क्लोरीन गैस को बाहर निकालेगा। ओके, आयोडीन, जो आयोडाइड पोटेशियम आयोडाइड से आयोडीन गैस को बाहर निकालता है, आयोडीन गैस को लिबरेट कर देता है। तो मैं फिर कह रहा हूं पूरी इक्वेशन याद नहीं होती है, ना याद करें। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो जिनकी याद करने की क्षमता बहुत ज्यादा होती है, तो इक्वेशन मैं लिखता हूं इसीलिए जो याद कर सकते हैं इक्वेशन याद कर ले, अदरवाइज ये लाइन तो तुमको ऐसे इतनी याद करनी पड़ेगी। It डीकलराइजेस, डीकलराइज मतलब कलर को गायब कर देगा ऑन एडिंग H2O2, ठीक है। H2O2 जैसे इसमें ऐड करेंगे इसका जो कलर होता है पिंक जो कलर होता है इसका, वो कलर क्या हो जाएगा, गायब हो जाता है इसके अंदर से, ठीक है ना। तो ये बिना कलर का हो जाता है। क्यों बिना कलर का हो जाता है? क्योंकि के एम फोर ये दोनों टूट गए, के अलग हो गया, एम एन अलग हो गया, तो कलर इसका खत्म हो जाता है। क्लियर है।
Storage, it should be store in well close container, handle with care. ध्यान से हैंडल करना, क्यों? अगर ये किसी ऐसे सब्सटेंस के टच में आ गया जिसने इसको ऑक्सीडाइज किया अगर, तो ये ब्लास्ट भी हो सकता है, फट सकता है। यूज की बात करें, डिसइंफेक्टेंट, डिओड्रेंट, एंटीसेप्टिक, यूरेथ्राइटिस है ना, यूरेथ्रा का जो इन्फेक्शन होता है उसको ट्रीट करता है। यूरेथ्रा पता है ना क्या होता है, urethra, ureter. Oxidizes protein and other bioorganic substance. तो प्रोटीन और अदर बायोऑर्गेनिक सब्सटेंस है उनको क्या करता है ये ऑक्सीडाइज कर देता है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो ये ओरल टैबलेट, खाने वाले टैबलेट और टॉपिकल सॉल्यूशन, ऊपर लगाने वाले सॉल्यूशन के रूप में मार्केट में अवेलेबल है। बात समझ में आ रही है? ब्रांड नेम की बात करें तो परमासॉल या कोई मैं ट्राइकोएक्स के नाम से ये मार्केट में मौजूद है। क्लियर? अब आता है हमारा नेक्स्ट लेक्चर डेंटल प्रोडक्ट, जो मैं नेक्स्ट लेक्चर में लेकर के आऊंगा। क्लियर है बातें? तो देखो मैं फिर कह रहा हूं, नो डाउट जो पार्ट है pharmaceutical chemistry के जो अब स्टार्ट हो गए हैं, मैंने बताया लगभग 200 केमिकल्स हैं जिनके हमें फायदे देखने हैं, प्रिपरेशन प्रॉपर्टी सब चीज़ें देखनी है, तो थोड़ा सा लर्निंग पार्ट है, याद करना पड़ेगा। पर डे दिन में दो दो तीन तीन बार रिवाइज करो थोड़ा सा, तो ईजिली क्या हो जाएगा तुम लोगों को याद हो जाएगा। क्लियर है? तो क्या करना है, रिवाइज करना है। क्या करना है, पढ़ना है, फिर रिवाइज करना है, चीजें याद हो जाएंगी, चीजें आसान हो जाएंगी और अच्छे नंबरों से पास होगे। ओके, पढ़ोगे, गुड, ऑल the best.